वेल्कम टु इन्फॉर्मेटिव सिटी सो हलो दोस्तो चलिए प्रक्रती और जीव जन्तु के बारे में बात करते हैं डार्विन के अनुसार हम सभी एक ही जीव से उत्पन्द हुए है लेमार्क ने इवोलिशन के बारे में बहुत सी चीज़े बताई थी जैसे मुसम के अनुसार जीवों में इवोलिशन होना और भी बहुत सी चीज़े बताई थी और लेमार्क के द्वारा दी गई थियोरी ही लामार के बाद या लेमार के बाद कहलाती है उस समय यहां बहुती प्रसिद्ध हुई थी पर बाद में इसे माना नहीं गया क्योंकि यहां धर्मे के विरुद्ध थी उस समय जो भी धर्मे के विरुद्ध बोलता था उनकी आवाज को दबा दिया जाता था और तो और कभी कभी सजा भी दी जाती थी इसलिए कहीं सारे विग्यानी के पुड़ापे में अपनी बात सामने लगते थे क्योंकि उन्हें तो पता ही था कि अब वहाँ ज्यादा समय तक नहीं जी पाएंगे इसलिए उन्हें मोत का भी कोई डर नहीं था और डार्विन ने 1831 से 1836 तक बीगल एक बिल्गेडर नाव पर पाँच साल की समुदरियात राकी वहाँ अकेले नहीं थे उनके साथ दो ओर लोग थे उनका नाम अल्फर्ड वॉलेस और विल्लियम बेटसन है उन्होंने भी डार्विन के साथ मिल गर खोच की थी इन दो लोगों के बार में सायद ही आपको पता होगा पर ये भी डार्विन के साथ थे लेमालक भी एक जी विग्यानिक थे जिनोंने 1749 में जन्म लिया था और 1829 में उनका निदन हो गया मतलब यह डार्विन से बढ़े थे क्योंकि डार्विन का जन्म 1809 में हुआ था आपने कभी न कभी ये तो सुना ही होगा कि दोर लगाओ लटको इससे आपकी हाइड बरेगी और काफी हब तक ये सही भी है वैसे लेमालक ने भी यही चीच कही थी ये नहीं ये कही थी कि हम जिस अंक का इस्तिमाल ज़्यादा करते है वह उतना ही बढ़ता है या मजबूत होता है मैंने जो एक्जमपल बताया या छोटी स्केल पे होता है इवोलिशन एक बड़ी स्केल पे होता है ये चीच इवोलिशन में ज़्यादा समय लेती है और जश्ट इसका उल्टा भी होता है कि हम जिस अंक का इस्तिमाल करना छोड़ देते हैं तो वहां अंग देरे देरे गायब हो जाता है पीरी दर पीरी या कहूँ जनरेशन वाइस हमें थोड़ी बहुत चीजे बढ़ती है मजबूत होती है और कुछ गायब भी होती है यही चीच इवोलिशन कहलाती है ये भी लेमाल के नितिया था चलिए लेमाल के बात से आगे बढ़ते हैं और डार्विन बात पर आते हैं लेमाल के की कुछ बाते डार्विन की थियोरी में भी मिली है पर लेमाल के की थियोरी और डार्विन की थियोरी में बहुत अंतर है क्योंकि डार्वी ने बहुत सी बाते सामने रखी है जैसे की नेच्रल सिलेक्षन और आर्टिफिशल सिलेक्षन चलिए नेच्रल सिलेक्षन और आर्टिफिशल सिलेक्षन की तरफ बढ़ते है नेचरल सिलेक्षन में नेचर खुद चुनती है कि कौन जीवन जीएगा वो कैसे वो ऐसे आपने ऐसे जानवरों के बारे में तो सुनाई होगा या देखा होगा जो ऐसे रूप में लेते हैं कि नजर ही नहीं जाते जैसे हरी गास में हरा साथ बर्फ में रहने वाले सफिद भालू या मैं ग्रिगट का भी एक अच्छा एक्जमपल ले सकता हूँ जो की हालात के अनुसार अपना रंग बिदल देते हैं ताकि वहाँ दुसरे जानवरों से बचे रहे वेसे ही बहुत सार जानवर अपने आपको प्रकरती में ऐसे डाल लेते हैं कि वहाँ दुसरे जानवर को दिखते ही नहीं जिससे वहाँ बच जाते हैं अगर कोई अपने आपको प्रकरती के अनुसार नहीं डाल पाता तो वहाँ दूसरे जानवरों को आसानी से दिख जाता है उसके बाद तो आपको पता ही है और यही नेचरल सिलेक्षन है क्योंकि परिवर्तन ही प्रक्रति का नियम है और आर्टिफिसल सिलेक्षन में इनसान खुद चुनता है और इसका एक अच्छा एक्जामपल डोक्स मतलब कुत्ते है और डोक्स की वफादारी के किस्से आपने भी सुने ही होगे पर यह आय कहां से है यह भेर्य की प्रचाती से उत्पन हुए है और इन्हें उत्पन करने वाले हम ही है पहले किसी भेर्य को भुक लगी होगी तो उसे इनसान ने खाना दिया होगा फिर वहां भेर्य उसका पालतु जानवर बन गया फिर धीरे धीरे भेर्य इनसान के पालतु जानवर बन गया इससे भेर्य की एक अलग ही नसल पेता होने लगी इवोलिशन के चलते एक नई नसल का जन्म हुआ जिने इंसान ने नाम दिया डोक्स, मतलब कुत्ते जिने हम हमारे आसपास देखते हैं इसे आर्टिफिशल सेलेक्शन कहते हैं अभी और भी बहुत सारी बाते बाकी है उसके बारे में हम अगले पार्ट में बात करेंगे वरना वीडियो लंबी हो जाएगी अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें इस वीडियो को सेयर करें कमेंट करें थांक यू फो वाचिंग